नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो हम लोग जानने वाले हैं कि टी पिन को फॉरगेट कैसे करते हैं। अगर आप भी सेंट्रल बैंक का Cent Mobile एप्लीकेशन इस्तेमाल करते हैं और आप भी अपना टी पिन यानी ट्रांजैक्शन पिन भूल गए हैं तो आज की वीडियो में बताने वाला हूं कि आप टी पिन यानी ट्रांजैक्शन पिन को कैसे आप फॉरगेट कर सकते हैं, उसे भूले पासवर्ड को कैसे दोबारा आप सेट कर सकते हैं, जैसा कि यहाँ पे स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। अगर आप भी अपना टी पिन भूल गए तो ये वीडियो जरूर देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो सबसे पहले यहाँ पे Cent Mobile एप्लीकेशन को जैसा कि देख पा रहे हैं इसको ओपन कर लेना है और ओपन करने के बाद आपको थोड़ा सा वेट कर लेना है और वेट करने के बाद यहाँ पे ऊपर ही आपको बिना लॉगिन किए यहाँ पे फॉरगेट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पे फॉरगेट वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद से यहाँ पे तीन ऑप्शन देखने को मिल जाता है, फॉरगेट यूजर आईडी का, फॉरगेट लॉगिन पासवर्ड और log forget transaction pin T pin. तो तीसरा नंबर का जो है T pin forget transaction password, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद से नीचे अपना जो सी एफ नंबर यानी पासबुक पे मिल जाता है तो सी एफ नंबर यहाँ पे डाल देना। सी एफ नंबर पता नहीं होगा तो यहाँ पे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से वीडियो देख लीजिए। उसका सबमिट वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है सी एफ नंबर डाल के। उसके बाद से यहाँ पे आपको फ़ोन नंबर पे एक ओ टी पी सेंड किया जाएगा, उस ओ टी पी को यहाँ पे टाइप कर लेना है और ओ टी पी को टाइप करने के बाद यहाँ पे आपको थोड़ा सा वेट कर लेना है और ओ टी पी टाइप करने के बाद प्रोसीड वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। प्रोसीड वाला ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे यूजर ऑथेंटिकेशन में आ जाएंगे। यहाँ पे डेबिट कार्ड है कि आपके पास इंटरनेट बैंकिंग है कि ब्रांच के द्वारा जनरेट टोकन नंबर है, जो भी होगा उसी से फॉरगेट कर पाएंगे। तो यहाँ पे डेबिट कार्ड वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद से डेबिट कार्ड यहाँ पे कार्ड का नंबर यहाँ पे टाइप कर देना है। उसके बाद से कार्ड कब एक्सपायर हो रहा है तो उसका एक्सपायरी यहाँ पे दे देना है और कब किस ईयर में एक्सपायर हो रहा है उस एक्सपायरी को यहाँ पे इंटर कर देना है। उसके बाद से यहाँ पे कार्ड डिटेल्स यहाँ पे टाइप करने के बाद यहाँ पे आपको सबसे नीचे यहाँ पे सबमिट वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सबमिट वाला ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा सा वेट कर लेना है और यहाँ पे debit card validation complete successfully हो जाएगा। उसके बाद से यहाँ पे आपको ओके वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, जैसे कि यहाँ पे देख पा रहे हैं। तो ओके वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। और ओके वाला ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे सेट टी पिन, यहाँ पे न्यू टी पिन यहाँ पे सेट कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे देख पा रहे हैं नीचे दिया हुआ कैसे सेट करना है। तो यहाँ पे देख पा रहे हैं अल्फ़ाबेट में रहना चाहिए, मिनिमम में आठ से दस कैरेक्टर के बीच में रहना चाहिए और यहाँ पे कोई भी स्पेशल कैरेक्टर यहाँ पे नहीं देना है और कोई भी स्पेस यहाँ पे नहीं देना है। तो यहाँ पे पिन को आपको बना लेना अपने मनपसंद का, यहाँ पे जैसा कि देख पा रहे हैं जैसे नीचे लिखा है सेम ऐसे ही बनाना है और ऊपर टी पिन डालना है, नीचे कंफर्म करना है। उसके बाद यहाँ पे नीचे आपको टी पिन डालने के बाद यहाँ पे नीचे सबमिट वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सबमिट वाला ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे new transaction pin set success successfully हो जाएगा, ओके वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद से यहाँ पे बैक आ जाना और इस तरह से अपने T pin and transaction pin को सेंट्रल बैंक के Cent Mobile एप्लीकेशन में फॉरगेट कर पाएंगे और यहाँ पे कोई भी ट्रांजेक्शन यहाँ पे कर पाएंगे नए टी पिन से। तो अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और कोई भी प्रॉब्लम हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए आपको जय हिंद।